omshanti. आज हम एक अक्टूबर के श्रीवदान में आज पहुँचे हैं। परमात्मा चाहते हैं कि हम उनके सेफ्टी में रहें, मतलब कि परमात्मा की सेफ्टी क्या है ये तो आज हम एक्सप्लोर करेंगे करेंगे। जिस कारण से हम क्या होते हैं, अगर उनकी सेफ्टी में, भगवान की सेफ्टी में अगर हम हैं तो आपको क्या लगता है, आप निर्भय होंगे? होंगे। आप निश्चिंत होंगे? ज़रूर होंगे। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं सदा सेफ्टी के स्थान पर रहे निर्भय और निश्चिंत रहने वाले बाप दादा के दिल तख्त नशीन भवा। किसी के दिल पे अगर अपनी जगह बनानी है तो उनके अनुसार हमारी सोच बोल कर्म होने चाहिए। तो बाप दादा की सोच बोल कर्म कैसे और हमारे कैसे हैं, चेक कर लीजिए। बाप दादा का दिल तख्त सर्वश्रेष्ठ स्थान है। जो सदा बाप के दिल तख्त नशीन रहते हैं वो ही सेफ रहते हैं, और जो उनकी बातें नहीं मानते हैं, उनके अनुसार नहीं चलते हैं, अपनी चलाते हैं, अपनी मनमर्जी चलाते हैं, कलयुग में जो करना चाहिए वो करते हैं लेकिन संगम युग के अनुसार नहीं चलते हैं और सत्युग की तैयारी नहीं करते हैं, वो फिर इस दलदल में फंसे हुए रहते हैं। उनके पास माया आ नहीं सकती। जो दिल तख्त पर रहते हैं, जो कि परमात्मा के दिल को खुश करने की कोशिश करते हैं, वो उनके पास माया नहीं आ सकती, उनको क्रोध, अभिमान, ईर्ष्या, घृणा, नफरत आ नहीं सकता। लेकिन जो इंसानों और इंसानों को इम्प्रेस करने की कोशिश करते हैं और इंसानों को जेलस कराने की कोशिश करते हैं और इंसानों को दिखाने की कोशिश करते हैं, देखो मेरे पास में इतना धन दौलत माल है, ये सब कुछ है, चाहे वो कोई भी साथी हो, संबंधी हो, उनको उनको बताने की कोशिश करते हैं कि देखो मेरी तरक्की हो रही है, मैं आगे बढ़ रहा हूँ, आगे बढ़ रही हूँ, तो वो उनके दिल में जगह तो है नहीं वैसे भी। एंड इंसान के कलयुग में, इंसान के जो आत्माओं की जो कंडीशन है आज, उनके दिल में आपकी तरक्की के लिए जगह नहीं है, आपके आगे बढ़ने के लिए जगह नहीं है। लेकिन परमात्मा आध्यात्म में जब हम आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा के दिल में हमारे लिए जगह होती है। ऐसी दिल तख्त नशीन आत्मा निर्भय है, निश्चिंत है, यह निश्चित है, अटल है। तो जो परमात्मा के दिल में चढ़ने की कोशिश करते हैं एज़ कम्पेयर टू इंसान के दिल में चढ़ने की कोशिश करते हैं, वो परमात्मा के दिल में चढ़ने की जो कोशिश करते हैं वो निश्चिंत रहते हैं और निर्भय रहते हैं। लेकिन जो इंसान के दिल में अपनी जगह बनाने की कोशिश करते हैं, इंसान को इम्प्रेस करने की कोशिश करते हैं, वो आज इम्प्रेस करेंगे, कल वही इंसान जिसको इम्प्रेस कर रहे थे वो उल्टा कुछ उल्टा कुछ बोल देगा, तो फिर जो किया कराया उस पर ख़त्म हो गया कुछ भी। मतलब कोई चीज़, कोई भी चीज़ कांस्टेंट नहीं है। अगर आप इंसान को इम्प्रेस करने की कोशिश करोगे या आप इंसान के दिल को जीतने की कोशिश करोगे या इंसान के लिए कुछ करने की कोशिश करोगे, आज के कलयुग के सतयुग में ऐसा नहीं था। सतयुग में हर कोई हर किसी के लिए करता था, बिना सोचे, बिना कुछ अच्छा रखे, बिना कुछ मांगे। उसको यही नहीं फील होता था कि मैं इनके लिए कुछ कर रहा हूँ। उनकी भावना ही इतनी नेचुरल थी कि देने की भावना थी, दाता थे, देवता थे, देने वाले। लेकिन आज जब कोई देता है तो सोचता है भैया मैंने क्या किया, मैंने इतना किया, तुमने कितना किया, तुमने कितनी मेहनत करी, मैंने इतनी मेहनत करी। तो ये जो कैलकुलेशन होता है ये कलयुगी सोच है, जिस कारण से निर्भय कभी नहीं हो पाते, निश्चिंत कभी नहीं हो पाता इंसान। तो दिल तख्त पर बैठ जाओ।
इसी नशे में रहो कि अभी हम बाप दादा के दिल तख्त नशीन हैं और अनेक जन्म राज्य तख्त नशीन बनेंगे। परमात्मा के दिल पे चढ़ गए तो परमात्मा के दिल पे चढ़ना मतलब कि अपने संस्कारों को इम्प्रूव करना, प्योरीफाई करना। अगर वो प्योरीफाई कर ले तो ऑटोमेटिकली हम क्या करेंगे, हम अनेक जन्म राज्य तख्त नशीन बनेंगे। मतलब सतयुग त्रेता में हम वैसा ही अच्छे तख्त पर बैठ करके अच्छी आत्माओं के साथ में रह करके अपना जीवन व्यतीत कर पाएंगे, राज्य कर पाएंगे। इस रूहानी नशे में रहने से दुख की लहर आ नहीं सकती। लेकिन अगर आप इस संसार में तख्त बनाने की कोशिश करोगे, अपनी जगह बनाने की कोशिश करो, इस सोसाइटी में अपनी जगह बना लूँ या मैं अपने अपने शहर में अपना नाम बना लूँ, तो फिर वो कांटों का तख्त होगा जिसमें लोग आपको खींचने की कोशिश करेंगे। अगर आप बहुत लाइमलाइट में आएंगे तो आपको आपसे धन दौलत की इच्छा रखना कोशिश करेंगे, आपसे मतलब से आपसे कॉन्टैक्ट्स बनाएंगे, लेकिन परमात्मा मतलब से नहीं बनाते हैं। तो इस दुनिया की इच्छाएं एज़ कम्पेयर टू परमात्मा के दिल में चढ़ने की इच्छाएं, दोनों में चॉइसेस हमें करनी है। एक चॉइस हमें भयभीत बना देती है, हमें अचल डोल नहीं बनाती है, हम हमेशा चलेमान रहते हैं, डोलेमान रहते हैं। आज किसी ने साथ दिया, कल किसी ने दुश्मनी ले ली, लेकिन परमात्मा के साथ में ये सब कुछ नहीं होता है। तो ये सब कुछ कैसे करें, ये सिखाया जाता है brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय में। आप भी आकर के सीखिए। omshanti इसके साथ।